Guys, hope you are doing well by the grace of God. So today we'll visit Nabadwip Dham. Sri Chaitanya Mahaprabhu का जन्म स्थल है, तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे, उनका जीवन यापन देखेंगे, कैसे करके उन्होंने बड़ा हुआ है, उनका बर्थ प्लेस है और क्या-क्या है वहाँ पे हम लोग एक्सप्लोर करेंगे। हम लोग सबको ही जानते हैं जिस Sri Chaitanya Mahaprabhu को निमाई नाम से भी बुलाया जाता है। निमाई इनका नाम इसीलिए पड़ा हुआ है क्योंकि उनका घर का पास में एक नीम का पेड़ था, तो उसी से उनका नेम निमाई आया है और बहुत सारे नामों से इनको बुलाया जाता है। और इनका जन्म स्थल जो nabadwip धाम है उनको माना जाता है। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कैसे है nabadwip धाम। Let's go.
तो गाइज़ हम लोग अभी Sri Chaitanya Mahaprabhu का जन्मस्थल देखने के लिए हम लोग nabadwip धाम रेलवे स्टेशन में उतर के अभी स्टीमर के लिए वेट कर रहे हैं। स्टीमर से भागीरथी रिवर जो है उसका और उस पार जाना पड़ेगा और उस पार जाने से हम लोग Sri Chaitanya Mahaprabhu का जन्मस्थल में पहुंच जाएंगे। और अभी हम लोग वेट कर रहे हैं, अभी स्टीमर छोड़ने वाला है तो अभी छोड़ चुके हैं। आप पोर्ट देख सकते हो, बहुत ही सुंदर सा है और इसका जो पानी है बहुत ही ज़्यादा साफ है। आपको मैं दिखाऊंगा, इतना साफ है। आप नीचे वाला पोर्शन भी देख सकते हो क्या क्या है नहीं है पानी। Sri Chaitanya Mahaprabhu को बोला जाता है राधा एंड कृष्णा भगवान का अवतार और मैसेंजर, जिन्होंने वैष्णव धर्म के लिए बहुत सारा काम किए हैं, बहुत सारा अच्छा अच्छा दिख दिखाए हैं वैष्णव लोगों के लिए। प्राचीन काल में जैसे बड़ा बड़ा यूनिवर्सिटी नालंदा तक्षशिला जैसा बड़ा बड़ा यूनिवर्सिटी था, उस टाइप का इन्होंने यहाँ पे एक विश्वविद्यालय ओपन किए थे, जहाँ पे उनका शिष्य लोगों को ज्ञान मिलता था जहाँ कैसे जीवन यापन करना है, कैसे ह्यूमन के लिए अपना जीवन को उत्सर्ग करना है, उनका हेल्प के लिए कैसे जीवन यापन करना है। Sri Chaitanya Mahaprabhu इन्होंने राधा एंड कृष्णा भगवान जी का वाणी को बहुत ही अच्छा तरीके से विश्लेषण किया है और इन्होंने समझाया है लोगों को जो कैसे करके प्रेम के एक मतलब शीर्ष तक विश्लेषण किया है। और इसका कारण से पहले आप देख सकते हो बंगाल एंड उड़ीसा में वैष्णव धर्म फॉलो किया जाता था, बट आज के ज़माने में आपको इसका फॉरेन फॉलोअर्स बाहर कंट्री से भी मिल रहे हैं, जैसे लंदन हो गया, अमेरिका, जापान एंड नेपाल, बहुत सारा इनका फॉलोअर्स है। वहाँ पे हम लोग विजिट किए तब बहुत सारा फॉरेनर्स को देखने के लिए मिला है। तो हम लोग जो हम लोग बंगाल से बिलोंग करते तो एज ए बंगाली हम लोग को प्राउड होने होना चाहिए जो हम लोगों का कल्चर बाहर देशों का लोग जैसे करके मतलब अपना रहा है, तो we are feeling glad. और आप देख सकते हो जो पानी इतना स्वच्छ है जो अंदर वाला जो प्लांट वगैरह है वो दिखाई दे रहा है। तो एक करिश्मा बोल सकते हो, बहुत ही सुंदर सा मनोरम सा आपको यहाँ पे इन्वायरमेंट देखने के लिए मिल जाएगा। मैं आपको रेफर करूँगा, आप ज़रूर आइए, क्योंकि यहाँ पे कनेक्शन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। आपको roadway connections, railway connections and waterway connections बहुत तीनों चीज़ मिल जाएंगे। अगर आप रोड का थ्रू आना चाहते हैं तो आप काटुआ हो गया मेन जगह, nabadwip एक पॉपुलर जगह है, आप इसको गूगल पे देख सकते हो और आ सकते हो। और आप अगर वाटर वे में आना चाहते हो तो कोलकाता से बहुत सारा बोट, बहुत सारा स्टीमर छोड़ता है, आप वहाँ पे चढ़ के इधर आ सकते हो, यहाँ का एंजॉय ले सकते हो। और अगर रेलवे में आना चाहते हैं तो nabadwip धाम ही एक बड़ा सा जंक्शन है और आप काटुआ जंक्शन का भी रेफ़र कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा रोड कनेक्शंस मिल जाएंगे। और ये रहा Sri Chaitanya Mahaprabhu का कुछ जन्म स्थल का कुछ आपको नज़रिया देखने के लिए मिल रहा है। बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही डेकोरेटिव बनाया गया है, गवर्नमेंट इसको सपोर्ट किया है, बहुत ही इनोवेटिव तरीके से बनाया गया है। आप देख सकते हो मार्केट्स, बहुत सारा सामान मिलता है यहाँ पे और कल्चरल सामान मिलता है, ठीक है। और ये सब आपका मंदिर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको दिल को एक अलग से ही फीलिंग आएगा, आपको लगेगा एक प्लेजेंट सा फीलिंग आएगा, ठीक है। और इस मंदिर, मेन मंदिर का अंदर आपका कैमरा अलाउ नहीं है, तो इसीलिए मैं उसका अंदर का वीडियो नहीं ले पाया, बट ये बाहर से आपको इतना खूबसूरत नज़रिया देखने को मिलेगा, आप समझ ही सकते हो अंदर कितना अच्छा मिलेगा, ठीक है। आप ज़रूर घूमने आइए। और ये रहा कुछ गोष्ठी होता है लड़की लोगों को प्रमोट करने के लिए, यहाँ पे बहुत सारा एक्टिविटी किया गया है। किसी को सिलाई का काम, किसी का कुछ काम दे के, मतलब एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर फोकस किया गया है। और ये रहा यहाँ पे हरे कृष्ण का बानी किया उच्चारण किया जा रहा है और यहाँ पे अपना जो रिचुअल है उसको फॉलो किया जा रहा है। देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। और ये जो आपको घर दिखाई दे रहा है ये पूरा छावनी पैडी क्रॉप जो होता है उसका इसी से बना हुआ है, ठीक है। इसका लुक बहुत ही अच्छा है और इन लोगों को जैसे मतलब आप देख सकते हो सबने पूजा कर रहे थे, इतना अच्छा से कर रहे थे, अपना कल्चर देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और बाहर एक पार्क, बड़ा सा पार्क है जहाँ पे आप रेस्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे फव्वारा वगैरह सब कुछ है। इस पानी का अंदर बहुत सारा मछली, बड़ा बड़ा मछली है, आप आओगे तो आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। और जो बाहर का जो पार्क है यहाँ पे जो शरणार्थी है वो अपना बैठ के आराम कर रहे हैं, पेड़ के छाया में बहुत ही प्लेजेंट उन लोगों का महसूस हो रहा है, ठीक है। और आपको मैं भी रिकमेंड करूँगा आप ज़रूर घूमने आइए, ठीक है, क्योंकि आप बाहर का छोड़िए, अपना westbengal का अंदर इतना अच्छा अच्छा प्लेस है, आप क्यों एक्सप्लोर नहीं करेंगे। और फॉलोअर्स का इतना सारा कलेक्शंस है इन लोगों का पास, आपको दिल को एक अलग लेवल के मतलब फीलिंग आने वाला है। और यहाँ पे एक गौशाला भी था जो मैं कवर नहीं कर पाया, गौशाला भी बहुत ही अच्छा सुना है। और फव्वारा वगैरह आप देख सकते हो, बच्चे लोग बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं, ठीक है।
और आपका एक गुड टाइम स्पेंड करना है तो आप ज़रूर घूमने आइए। यहाँ पे Sri Chaitanya Mahaprabhu का कुछ बानी बोला जा रहा है, जो उनका फॉलोअर्स लोग बैठ के सुन रहे हैं बहुत ही ध्यान से और बहुत ही अच्छा लॉजिकल बात बोला जा रहा है। आप आइए और यहाँ पे अगर खाने का कुछ दिक्कत नहीं है, यहाँ पे फास्ट फास्ट फ़ूड स्टॉल बहुत सारा मिल जाएगा, आप इधर आराम से खा सकते हो, ठीक है। और इधर बहुत सारा एक्टिविटी करने के लिए बहुत सारा चीज़ है, आप आओगे तभी आपको पता चलेगा। और जो मंदिर है इसका ऊपर जो चूड़ा बना हुआ है वो पूरा प्योर गोल्ड का बना हुआ है, ठीक है। बहुत ही देखने में अच्छा खूबसूरत है। सामने देख सकते हो कुछ फॉरेनर लोगों को दिखाया हमने, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा फॉरेनर लोग यहाँ पे आके अपना जीवन को सर्व किया है Sri Chaitanya Mahaprabhu के लिए। तो आ as a citizens, Indian citizens आपको तो ज़रूर देखना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.